हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपका इस चैनल पे। दोस्तों, IIFA Award 2019 इसके बारे में इस वीडियो में बात करूंगा। सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे इस वीडियो में। आपको पता होगा फ्रेंड्स कि इंडिया में जितने भी अवार्ड दिए जाते हैं तो अवार्ड से बहुत सारे क्वेश्चन आपको आने वाले एग्जाम में देखने को मिलते हैं। आपने कई सारा एग्जाम दिया होगा तो उसमें भी आपको कई सारे क्वेश्चन देखने को मिले होंगे। तो दोस्तों, आइफा अवार्ड से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन होते हैं मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किया है। इसमें आपको बेस्ट एक्ट्रेस, एक्टर ये सभी आपको देखने को मिलेंगे। फ्रेंड्स, क्वेश्चन शुरू करने से पहले आइफा अवार्ड के बारे में थोड़ा सा बेसिक जानकारी ले लेते हैं, जिसमें कि आपको पता चलेगा कि आइफा अवार्ड होता क्या है, ये क्यों दिया जाता है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं, फिल्म इंडस्ट्री वालों को दिया जाता है। जो आइफा है ये स्टार्ट जो किया गया था 2000 ईस्वी में इसकी स्टार्टिंग हुई थी, 2000 ईस्वी में ये स्टार्ट किया गया था। और इस बार जो है आइफा अवार्ड का 20वां संस्करण है, ठीक है। तो इस बार 20वां संस्करण है। और आइफा का जो मतलब होता है डबल आई एफ ए, तो ये होता है इंटरनेशनल इंडियन फिल्म एकेडमी, ठीक है। तो इसकी जो फुल फॉर्म होती है इंटरनेशनल इंडियन फिल्म एकेडमी, तो इसकी फुल फॉर्म भी आ सकती है आपको एग्जाम में। फ्रेंड्स, ये प्रत्येक वर्ष दिया जाता है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं क्वेश्चन को एक एक करके, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं सारे क्वेश्चन को। फ्रेंड्स, शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट होगी, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में आने वाली बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आने वाले नए वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि मैं इस चैनल पे ऐसे ही वीडियो डाला करता हूँ टाइम टू टाइम, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, IIFA Award 2019 कहाँ आयोजित किया गया? तो IIFA Award 2019 जो है इस बार मुंबई में आयोजित किया गया। आपको पता है कि ये इंटरनेशनली है, तो हर बार ये विदेशों में आयोजित किया जाता था क्योंकि इंटरनेशनली फिल्म को प्रमोट करने के लिए, बट इस बार जो है मुंबई में आयोजित किया गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि IIFA Award 2019 में कौन सा संस्करण आयोजित हुआ है? तो ये कौन सा संस्करण था? ये 20वां संस्करण था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सबसे पहली बार आइफा अवार्ड किस वर्ष में दिया गया? तो सबसे फर्स्ट टाइम जो आइफा अवार्ड दिया गया था वो 2000 ईस्वी में दिया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि IIFA Award 2019 बेस्ट फिल्म का अवार्ड किसे मिला है? तो इसमें जो बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है वो राजी मूवी को मिला है। आपको पता होगा राजी मूवी को बेस्ट फिल्म का अवार्ड मिला है। और आपको मैं बता दूं कि राजी मूवी को बहुत सारा अवार्ड मिला है, वो मैं आगे मैं आपको बताऊंगा अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, IIFA Award 2019 में बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला है? तो बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जो है वो आलिया भट्ट को मिला है, ठीक है। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड आलिया भट्ट को। और IIFA Award 2019 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसे मिला है? तो वो रणवीर सिंह को मिला है, ठीक है। तो इन दोनों चीज़ को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि IIFA Award 2019 में बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसे मिला है? तो डायरेक्टर का जो अवार्ड मिला है बेस्ट, वो है श्रीराम राघवन, ठीक है ना, श्रीराम राघवन को मिला है।
और जो फ्रेंड्स ये श्री राम राघवन को जो बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड मिला है, ये किस मूवी के लिए मिला है, ये क्वेश्चन भी आ सकता है। तो ये मैं आपको बता दूँ, अंधाधुन मूवी के लिए इसको मिला है, ठीक है ना। और रणवीर सिंह को जो Best Actor का अवार्ड मिला है वो आपको मिला है पद्मावत मूवी के लिए, ठीक है, पद्मावत मूवी के लिए मिला है। उसके बाद है IIFA Award 2019 में बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का अवार्ड किसे मिला है? तो बेस्ट सपोर्टिंग एक्ट्रेस का जो अवार्ड मिला है वो अदिति राव हैदरी को मिला है, अदिति राव हैदरी। और ये चीज़ इनको मिला है पैडमैन मूवी के लिए, ठीक है ना, पैडमैन मूवी के लिए इनको मिला है अदिति राव हैदरी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि IIFA Award 2019 में बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड किसे मिला है? तो बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड मिला है वो है विक्की कौशल, ठीक है। और विक्की कौशल को कौन से मूवी के लिए मिला है? तो संजू मूवी के लिए मिला है, संजू मूवी के लिए विक्की कौशल को बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर का अवार्ड मिला है, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि IIFA Award 2019 में बेस्ट डेब्यूटेंट फीमेल अवार्ड किसे मिला है? तो बेस्ट जो है डेब्यूटेंट फीमेल, फीमेल अवार्ड जो है ये सारा अली खान को मिला है, ठीक है, सारा अली खान को मिला है। और बेस्ट डेब्यूटेंट अवार्ड मेल में किसे मिला है? फीमेल में सारा अली खान को और मेल में मिला है ईशान खट्टर को, ठीक है, ईशान खट्टर को। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2019 में आलिया भट्ट को IIFA Award किस फिल्म के लिए मिला है? तो आलिया भट्ट को IIFA Award राजी फिल्म के मिला है 2019 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 2019 में रणवीर सिंह को IIFA Award किस फिल्म के लिए मिला है? तो रणवीर सिंह को जो मिला है वो पद्मावत मूवी के लिए मिला है IIFA Award 2019 में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पद्मावत मूवी से बहुत सारा क्वेश्चन भी आया था, तो आप इस चीज़ को बहुत अच्छे से याद कर लीजिएगा, ठीक है। IIFA Award 2019 में बेस्ट फिल्म स्टोरी के लिए किस फिल्म को अवार्ड मिला है? तो बेस्ट फिल्म स्टोरी के लिए किन्हें मिला है? तो अंधाधुन मूवी को मिला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है IIFA Award 2019 में बेस्ट प्लेबैक सिंगर के लिए किन्हें अवार्ड मिला है? तो बेस्ट प्लेबैक सिंगर के लिए अरिजीत सिंह को अवार्ड मिला है, ठीक है ना, अरिजीत सिंह को। और फ्रेंड्स एक क्वेश्चन यहाँ पे ये था कि IIFA award best debutant male में किन्हें अवार्ड मिला है? तो ईशान खट्टर को मिला, और ये किस मूवी के लिए मिला है ये क्वेश्चन भी आ सकता है। तो ये मैं आपको बता दूं, धड़क मूवी के लिए इनको अवार्ड मिला है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि IIFA Award 2019 में पिछले 20 सालों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता, अभिनेता का अवार्ड किन्हें मिला है? यानी पिछले 20 सालों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड जो मिला है ये रणबीर कपूर को मिला है। आपको मैंने क्वेश्चन बताया कि ये 20वां संस्करण है, ठीक है। तो 20वां संस्करण में ये अवार्ड पहली बार दिया गया, इसके पहले ये अवार्ड नहीं दिया जाता था। तो 20वां संस्करण के उपलक्ष्य में रणबीर कपूर को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड मिला है, ठीक है ना। और उसके बाद अगर अभिनेत्री की बात करें तो पिछले 20 सालों में बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड किसे मिला है?
तो वो है दीपिका पादुकोण को, ठीक है। और मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि रणबीर कपूर है यहाँ पे, इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, रणवीर सिंह नहीं है, ठीक है ना, रणबीर कपूर। तो फ्रेंड्स ये थी जो कि आपको IIFA AWARD से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मैंने सारे क्वेश्चन को इसमें इंक्लूड किया है और आपके आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा ये सारा क्वेश्चन। तो आप अच्छे से इन सारे क्वेश्चन को पढ़ के जाइएगा ताकि आने वाले एग्जाम में आपको एक से दो नंबर तो आपको जरूर देखने को मिल जाएगा, क्योंकि आपको पता होगा कि हर एक एग्जाम में IIFA AWARD से क्वेश्चन देखने को मिलती है। तो दोस्तों अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में आने वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आने वाले नए वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। फ्रेंड्स इस चैनल पे मैं ऐसे ही वीडियो डाला करता हूँ जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता हो। Okay friends, thank you so much, see you in next video.